हेलो भैया, स्वागत है आपका फिर से एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। poshan tracker की नई अपडेट आ चुकी है, जैसा देख रहे हैं नई खुल रहा है। तो poshan tracker की इस नई अपडेट में छः छः बदलावें की गई हैं। ये छः बदलाव poshan tracker में की गई। तो चलिए पहले करते हैं सबसे पहले अपडेट। poshan tracker को अपडेट पर हम क्लिक करें हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये चार दशमलव नौ दो एम बी का अपडेट आया है और चार दशमलव दो नौ एम बी का अपडेट होने के साथ ही हम लोग का poshan tracker खुलेगा। ठीक है, यहाँ पे हम लोग का poshan tracker अपडेट हो चुका है, लेकिन हम लोग यहाँ जानेंगे कि poshan tracker में ये छः अपडेटें क्या आई है। उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करनी होगी। क्लिक जैसे करिएगा आपका poshan tracker का अपडेशन वाली लिस्ट खुल जाएगी। सबसे पहला जो है वो anganwadi worker will be able to plan their stock register through stock register, यानी कि आपको अब आंगनबाड़ी वर्कर को स्टॉक रजिस्टर poshan tracker में भी मिलने वाला है। ठीक है, अगला अपडेट है रिवैम्प AWC migration, यानी कि आंगनबाड़ी सेंटर को माइग्रेट करने के लिए उसको सुंदर बनाया गया है। ठीक है, revamp the feature of migrate from PW मतलब प्रेग्नेंट वुमेन और to LM lactating mother, यानी कि गर्भवती और धात्री जो हैं उनको भी आकर्षक सुंदर बनाया गया है। इसमें एक जो ऑप्शन दिया गया उसको सुंदर आकर्ष आकर्षक बनाया गया है। New screen to capture additional details during the delivery. Delivery अगर हो रही है बच्चा को तो वहाँ पे एक न्यू स्क्रीन दिया गया है और उसमें डिलीवरी ऑप्शन को भरना है। ठीक है, अगला अपडेट जो है पांचवा, वो Aadhaar number is must on verified Aadhaar list, यानी कि आपका आधार अगर लिस्ट वेरीफाई कर चुके हैं तो उस पर मास्क लगा हुआ आएगा ऐसे। ठीक है, तो ये पांच पांच अपडेटें की गई हैं और छठा अपडेट आपको ऑलरेडी मालूम है, बता चुके हैं, माइनर बग फिक्सेज। इसको ऐप को स्मूथ करने के लिए जो कार्य किया जाता है वो माइनर बग फिक्सेज में आता है, यानी किसी प्रकार की त्रुटि हो, किसी प्रकार का ऐप में कोई इंटरनल इशू आए हो तो वो बग कहा जाता है, किसी प्रकार की कमी हो तो, और उसको ठीक करना ही कार्य को बग फिक्सेज कहा जाता है। ठीक है, तो poshan tracker अपडेट कर लिए हैं। poshan tracker को खोलेंगे और देखेंगे कि poshan tracker की इस अपडेट को कैसे कार्य करना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहले विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि किसी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। आप देख सकते हैं मेरा poshan tracker ओपन हो चुका है। तो poshan tracker ओपन होने के साथ ही जो पहला अपडेट है वो है स्टॉक रजिस्टर। ठीक है, तो स्टॉक रजिस्टर को हम लोग खोलते हैं और इसमें देखते हैं क्या है। आप देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, THR और HCM यानी हॉट कुक मिल्स। तो इसको अब ऐड करने का ऑप्शन इसमें दिया लाया है। ठीक है, आपके जो poshan tracker है उसमें कितने बेनिफिशरी हैं वो यहाँ पे शो कर रहा है। और प्रेग्नेंट वुमेन जो है वो सात है, लैक्टेटिंग वुमेन जो है वो तीन है और चिल्ड्रेन जो है छत्तीस है, ठीक है। सेम चिल्ड्रेन जीरो है, अंडरवेट छः है और एडोलसेंट गर्ल जीरो है। टोटल बावन बेनिफिशरी आपको है जो टी एच आर के एबल है, ठीक है, ये जान गए, ठीक है। अगला जो है H C M, H C M में आप देख सकते हैं कि ये जो है चिल्ड्रेन की मात्रा दी गई है, ठीक है, यानी आपके पास जितने भी बच्चे हैं उसको ये मात्रा दिया गया है ग्राम में, स्टॉक रिक्वायर्ड इन ग्राम्स, ठीक, आप यहाँ पे पढ़िए। और ये स्टॉक रिक्वायर आपको है आपके आंगनबाड़ी सेंटर के लिए, और यहाँ पे अगर स्टॉक मिलता है तो आप रिसीव करेंगी और यहाँ पे खाना खिला रही हैं तो डिस्ट्रीब्यूट करेंगी। तो ये एक एडिशनल वर्क है जो आंगनबाड़ी सेंटर के लिए, ये अलग से एक वीडियो बना के इसमें आपको दिखाएंगे कि poshan tracker में आप स्टॉक रजिस्टर कैसे मेंटेन करिएगा, ठीक है। अगला जो अपडेट है वो बेनिफिशरी से है। बेनिफिशरी के अगर लैक्टेटिंग मदर है और प्रेग्नेंट वुमेन है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। हम लोग प्रेग्नेंट वुमेन को जैसे हम खोल रहे हैं तो प्रेग्नेंट वुमेन को यहाँ पे क्लिक करके और थ्री डॉट यहाँ पे आप दिख रहा है, इस थ्री डॉट पर क्लिक करिएगा। जैसे थ्री डॉट पर क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ पे डब्ल्यू सी माइग्रेशन के लिए यहाँ पे आएगा माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर। तो इस पर जैसे क्लिक करिएगा आप माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर, आपको एक नया बेस नया स्क्रीन खुल जाएगा। जैसा कि आपको हमने पहले ही बताया था कि अपडेट में लिखा है रिवैम्प, यानी कि सुंदर, और आप देख सकते हैं कि अच्छे स्क्रीन यहाँ पे खुले हैं, देखने लायक जो है कि स्पष्ट दिख रहा है कि क्या होने वाला है। यहाँ पे प्रेग्नेंट है और इसको लैक्टेटिंग में मर्ज करना है, लैक्टेटिंग में माइग्रेट करना है। तो लैक्टेटिंग में माइग्रेशन के लिए ये ऑप्शन दिलाया है, लेकिन इसी में एक और अपडेट है यहाँ पे। इस अपडेट के माध्यम से ये है कि अगर बच्चा मिसकैरेज हो जाता है, गर्भवती हैं और मिसकैरेज हो जाता है, गर्भ एबॉर्शन हो जाता है या बच्चा मृत पैदा होता है, तो उसका अपडेशन आप यहाँ पे करेंगे। क्लिक here पर जैसे आप क्लिक करिएगा ये तो ऐसा एक स्क्रीन खुल जाएगा। इस स्क्रीन में आपको क्या करना है, जैसे जो भी हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है, मिसकैरेज, एबॉर्शन, एबॉर्शन और यहाँ स्टिल बर्थ। लेकिन यहाँ पे दो बार एबॉर्शन क्यों लिख रहा है, within twenty week of pregnancy, after twenty week of pregnancy. ये पूछ रहा है कि बीस सप्ताह के पहले हुआ है या बीस सप्ताह के बाद हुआ है, अगर एबॉर्शन हो रहा है तो, ठीक है। और इसमें कुछ नहीं करना, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करिएगा आपको यहाँ पे मिसकैरेज का डेट मांगेगा, मिसकैरेज का डेट आप दे दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सबमिट करिएगा, आपका ये डिटेल्स ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इसमें बैक आएंगे, अगर प्रेगनेंसी हुई या डिलीवरी हो चुका है तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे डिलीवरी डेट देना है और कहाँ हुआ है ये यहाँ पे टिक करना है। फिर बच्चा क्या है वो चीज़ यहाँ पे फिल करना है, बच्चा लड़का है लड़की है, उसका वेट कितना है, उसका हाइट कितना है। फिर आपको इसको प्रोसीड करके आगे बढ़ सकते हैं। तो ये तीसरा अपडेट था, ठीक है। अगला अपडेट जो है इसी में आपको चौथा अपडेट भी मिल जाएगा। चौथा अपडेट जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे माइग्रेट टू लैक्टेटिंग आप दे रहे हैं, तो चौथा अपडेट यहीं पे है डिलीवरी वाला। और ये आपको दूसरा था, ये इसमें तीसरा था और ये यहाँ पे चौथा, ठीक है। चार अपडेट हो गई। पांचवी अपडेट जो है, पांचवी अपडेट के लिए आपको सिंपली इस नेम पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करिएगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका जो आधार है उस पर मास्क चढ़ा दिया गया है, इसमें क्रॉस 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 कर दिया गया है। तो ये पांच अपडेटें थी poshan tracker की। आप उम्मीद है कि आपको इस अपडेट से लाभ मिलेगा। अपडेट से लाभ मिला हुआ तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पर तो सब्सक्राइब कर दिए। मिलते हैं अगले नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।